दोस्तों, अगर आपको भी होता है तेज सिर दर्द तो जाने ये टिप। सिर में दर्द कई कारण से हो सकता है। हल्का फुल्का या कभी कभार सिर में दर्द आम बात है, लेकिन अगर आपके साथ अक्सर ये समस्या होती है जिसमें सिर में तेज दर्द होता है तो इसके उपाय भी आपको जरूर पता होने चाहिए। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे ही घरेलू उपाय जिससे आप अपने सिर के दर्द को दूर भगा सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel health and fitness mantra में, जिसमें हम health और fitness से जुड़ी महत्वपूर्ण और रोचक जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। जो जानकारी आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में आप लोगों के लिए बेहद जरूरी है। इसीलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें।
सबसे पहला जो नुस्खा है दोस्तों वो ये कि सिर में तेज दर्द से बचने के लिए लौंग राहत दिला सकती है। आपको बस लौंग को पीसकर उसका चूर्ण बनाना है। इसे किसी कपड़े में बांधकर छोटी सी पोटली बनाकर रख लें। जब भी आपको सिर में दर्द हो इसे सूंघें, जल्द ही आराम मिलेगा। दूसरा तरीका है कि पुदीना। पुदीना से सिर दर्द से निजात मिल सकती है। सिर में जब भी दर्द हो पुदीने को पीसकर इसका रस निकाल लें और माथे पर लगाएं। कुछ ही समय में सिर दर्द दूर हो जाएगा। तीसरा तरीका दोस्तों, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि सेब भी आपका सिर दर्द गायब करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बस जब भी सिर में तेज दर्द हो सेब पर नमक डालकर खाएं, लाभ होगा। काला नमक या फिर सेंधा नमक इस्तेमाल कर सकते हैं। चौथा तरीका दोस्तों, नींबू से भी सिर दर्द को कम किया जा सकता है। इसके लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस नींबू को छील कर सूंघ लीजिए, फिर देखिए जल्दी से आपका सिर दर्द दूर हो जाएगा। पांचवा तरीका, एक्यूप्रेशर के अनुसार आपके हाथ के अंगूठे और तर्जनी के बीच का दबा हुआ जो भाग है उसे दबाने से आप सिर दर्द से कुछ ही देर में निजात पा सकते हैं। इसे एक बार अपना कर जरूर देखें। तो दोस्तों, ये थी कुछ आसान से टिप्स जिसे आप सिर दर्द के समय उपयोग कर सकते हैं और सिर दर्द को दूर भगा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर से कोई नई जानकारी आपके स्वास्थ्य से जुड़ी हुई।
सब्सक्राइब करें हमारा channel health and fitness mantra में और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट health और fitness से जुड़े वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।